रिसेंटली एक बयान आया है Pappu Yadav का कि उनको एयरपोर्ट से ही गिरफ्तार कर लेना चाहिए क्योंकि वो अंधविश्वास फैलाते हैं या फिर ऐसा कुछ करते हैं।
ये भाई Pappu Yadav की बात क्यों कर रहे हैं आप? वो भैया हमर हैं बन डमरू, पल में तोला पल में मासा वाला उनका कैरेक्टर है। तो Bihar को लोकतंत्र से अलग करके तालिबानी रूल की तरफ ले जाया जा रहा है। लोग ये कह रहे हैं कि हम Bihar के राजा हैं, हम जो कहेंगे वही होगा। हम मेरे को धीरेन्द्र जी पर्सनली ठीक नहीं लगते हैं, किन्हीं को लगते होंगे तो अच्छी बात है, उनकी विचारधारा अपनी अपनी अलग है, इसमें रोक टोक की क्या बात है? उन्हें रोक टोक की तो बात ही नहीं होनी चाहिए, गलत बात।
एक मुसलमान महिला होने के नाते अगर आपको मिलता है मौका कि आप उनसे मुलाकात कर पाएँ तो क्या जाइएगा मिलने?
देखिए, मैं अब मुसलमान और हिंदू वाली बात मेरे सामने तो मत कीजिए। हमको ये मतलब जब कोई हमारे पास सामने सवाल करता है ना कि हिंदू और मुसलमान, तो हमारा खून जो है ना वो खौल जाता है, क्योंकि हिंदू मुस्लिम तो ये बात लाने ही नहीं चाहिए। अरे भाई वो भी इंसान है, हम भी इंसान हैं, और कोई अगर हमारे कोई अगर आ रहे हैं, हमारे मौलवी साहब जो होते हैं, जो हमारे मतलब हमारे कारी अगर कोई आ रहे हैं और उनको रोका जाए तो हमको भी तकलीफ होगा ना, उनको भी, आप लोगों को भी तकलीफ होगा। तो हिंदू मुस्लिम नहीं कीजिए। हाँ, आ रहे हैं आने दीजिए और उनका स्वागत कीजिए। आप लोग देख लीजिए कि हो सकता है इससे Bihar हमारा विकास करेगा।
हम सभी जानते हैं कि Dhirendra Shastri के Patna आने पे बहुत सारे लोगों को ये पसंद भी आ रहा है और बहुत सारे लोगों को ये चुभ भी रहा है। इस बात पर बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ में महिला मंच विकास मंच की पूरी टीम मौजूद है यहाँ पर। साथ में शुरुआत करते हैं Veena Manvi से कि कैसी हैं, क्या आप सोच रही हैं जो Dhirendra Shastri Patna आ रहे हैं?
तो बहुत अच्छी बात है। हमारे Bihar का क्या हिंदुस्तान का एक कल्चर है, अतिथि देवो भव। अतिथि चाहे कोई भी हो, उसका स्वागत करना तो हमारा परम धर्म कर्तव्य है और करना चाहिए, सभी बिहारियों को करना चाहिए।
जी।
पार्टी पॉलिटिक्स में इसको नहीं लाना चाहिए, गलत बात है।
मतलब ऐसा कहा जा रहा है, अभी रिसेंटली एक बयान आया है Pappu Yadav का कि उनको एयरपोर्ट से ही गिरफ्तार कर लेना चाहिए क्योंकि वो अंधविश्वास फैलाते हैं या फिर ऐसा कुछ करते हैं। क्या बोलना चाहेंगे इसके बारे में?
ए भाई Pappu Yadav की बात क्यों कर रहे हैं आप? वो भैया हमर हैं बन डमरू, उज्जैन से जब चाहो जो चाहता है डमरू की तरह उनको बजा देता है। आज उधर मैनेज हो जाएंगे, कल धीरेन्द्र को शास्त्री जी को welcome करने भी पहुंच जाएंगे। वो कब क्या बोलते हैं, उनको अपने बात पे भी भरोसा है। पल में तोला पल में मासा वाला उनका कैरेक्टर है, तो उ, उनकी बात को तो लगाने ही का नहीं है।
बहुत लोगों को लगता है कि वो ढोंगी हैं, जो चमत्कार के नाम पे जो चीज़ें करते हैं वो शायद उनका पहले से प्री प्लान रहता है हर कुछ। पर्सनली मैं आपके ओपिनियंस को जानना चाहती हूँ कि आपको क्या लगता है, पसंद है या फिर लगता है कि फेक है या फिर लगता है कि वाकई में कोई चमत्कार है उनमें?
देखिए, चमत्कार कुछ नहीं होता है, ये एक तरह की स्टडी होती है जिससे हम लोग पढ़ते हैं। हम लोग बुद्धिजीवी लोग हैं। पर्सनली मेरी बात कीजिएगा तो मुझे उनकी विचारधारा अच्छी नहीं लगती है, आप मुझसे अगर बात कर रहे हैं। लेकिन चूंकि ये लोकतंत्र है, प्रजातंत्र तो है नहीं कि राजा ने ऐलान कर दिया मेरे इस क्षेत्र में कोई नहीं घुसेगा, सेना खड़ा हो गया, वैसे चलता है क्या? ये सब एक कहानियाँ हुआ करती थी। तो Bihar को लोकतंत्र से अलग करके तालिबानी रूल की तरफ ले जाया जा रहा है। लोग ये कह रहे हैं कि हम Bihar के राजा हैं, हम जो कहेंगे वही होगा। राजा को राजा मानने वाला भी तो लोग चाहिए ना, कोई मान ही नहीं रहा है, ज़बरदस्ती का राजा लोग बने हुए हैं। तो इसलिए हर व्यक्ति को स्वतंत्रता है, स्वतंत्रता है, अभिव्यक्ति की आज़ादी है कि लोग अपनी बातों को अपनी चीज़ों से रखें। हम, मेरे को धीरेन्द्र जी पर्सनली ठीक नहीं लगते हैं, किन्हीं को लगते होंगे तो अच्छी बात है, उनकी विचारधारा अपनी अपनी अलग है, इसमें रोक टोक की क्या बात है, उन्हें रोक टोक की तो बात ही नहीं होनी चाहिए, गलत बात है।
मैम, अगर मैं पूछूं कि कैसा उनका स्वागत होना चाहिए Patna में, क्या बताएंगी?
देखिए, हमारे Bihar के अतिथि हैं, चाहे अच्छे हों या बुरे हों। अगर कुछ लोग संत मान रहे हैं, जो जिनका जो आस्था है, हमें एक आम आदमी की तरह हमें कोई भी Bihar आते हैं, अतिथि का स्वागत करना हमारा कर्तव्य है। तो आए, बहुत लोग की आस्था है। एक गरीब वर्ग जो शायद उन पे बहुत ज़्यादा आस्था रखती है, जो अगर ये वो यहाँ आ रहे हैं तो यहाँ वो मिलने के भाव से उनके पास जाएंगे, नहीं आते तो ये वहाँ जाते, तो कितने लोगों का खर्च बच रहा है। मैं तो इस हिसाब से देखती हूँ, हम गरीबों के लिए खड़े रहते हैं, तो चलो वो खुद चल के आ गए, लोग उनसे मिल लेंगे, उनका आस्था, वो उनके ऊपर जितना विश्वास रखेंगे उनके लिए वो क्या करते हैं। ऐसे कई संत आते हैं, ये एक अकेले वो नहीं आते, हर धर्म के लोग आते हैं, मतलब हर धर्म के संत आते हैं।
लेकिन जो पॉपुलैरिटी जो पॉपुलैरिटी Dhirendra Shastri की है कि तीन लाख लोग प्रतिदिन माना गया, अनुमान लगाया गया है कि वहाँ पर Naubatpur में मौजूद रहेंगे, इसके बारे में क्या बोलिएगा?
तो उनका स्वागत हम लोग यही तो कह रहे हैं भाई, ऐसी क्या बात है जिनके लिए तीन लाख लोग हर दिन खड़े हो रहे हैं, तो शायद कुछ होगा। Bihar के लोग इससे ज़्यादा अवगत होंगे, यहाँ जितने लोग थे। अब विश्वास आपको कहेगा कि नहीं आपको इससे मानना है मानना है। आज ये एंड्रॉयड फ़ोन इतना ज़्यादा पॉपुलर हो गया कि एक रिक्शे वाले, हम लोग जितने भी तबके के लोग हैं सबके पास है, तो सब लोग अवगत हैं, आप नहीं उनको रोक सकते। तो ठीक है, उनको अच्छा लगेगा तो उनके बात को मानेंगे, अच्छा है बहुत करीब से देखेंगे, लगेगा कि नहीं ये गलत है तो हट भी जाएंगे। अब ये भी देखिए, इसका एक नेगेटिव ये भी है कि वो सामने से देखेंगे भाई कुछ नहीं था, बेकार हम लोग वहाँ जाते, इतना खर्चा करते, हाँ क्लियर हो जाएगा, आने दीजिए ना, वो अपना क्लियर करने आ रहे हैं।
क्लियर हो जाएगा, लाइव डेमो मिलेगा इन लोगों को।
आप इसको ऐसे ले लीजिए, मत लीजिए कि यहाँ जाके हम लोग वहाँ कोई चमत्कार होगा। क्या तीन लोग लोगों लाख लोगों का वहाँ पे बीमारी छूमंतर कर देंगे, या ऐसा कुछ कर देंगे कि आज वो रंक है तो राजा बन जाएगा, राजा है तो एकदम महाराजा बन जाएगा, ऐसा नहीं है ना। और है तो हो जाए, पूरी Bihar में जितना गरीबी है ख़त्म हो जाएगा ये। और हम यहाँ के जो प्रशासन वाले हैं उनको भी खुशी होगी कि भाई देखो आज एक दिन में या तीन दिन में Bihar बदल गया।
यही सही।
जिस तरीके से हर तरफ पे स्वागत की बातें की जा रही थी, वहीं पर एक बयान आया हमारे तेज प्रताप भैया का, और वहाँ पर कहा गया कि अगर वो बाबा आते हैं और हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई की एकता की बात करते हैं तो उनका समर्थन किया जाएगा, अदरवाइज जो है हम उनका सपोर्ट नहीं करेंगे और उनको वापस जाना पड़ेगा। तो मुझे लगता है कि यहाँ पर इसका उत्तर देने के लिए सबसे सही महिला यहाँ पर मौजूद हैं, जिनका नाम है फाहिमा खातून। क्या बोलना चाहेंगी कि जो बाबा आ रहे हैं Dhirendra Shastri, उनका स्वागत कैसा होना चाहिए, आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए, जिस तरीके से मना किया जा रहा है उनको आने में?
स्वागत तो होना चाहिए, हमारे पूर्वज से आ रहा है, परंपरा है हर में, हर धर्म में, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब में कि जो आते हैं उनको स्वागत किया जाता है। हम लोग में तो मुस्लिम में है कि जो मेहमान आते हैं ना तो उनको अच्छा मानते हैं कि बरकत होता है उससे, उसको खिलाना पिलाना चाहिए, उनसे भागना नहीं चाहिए। तो इसमें तकलीफ ही क्या बात है, आ रहे हैं बाबा तो अच्छा है, बहुत खुशी की बात है। और कोई आ रहे हैं और हमारे Bihar में, Bihar उस लायक हमारा है ना, तब तो आ रहे हैं, बहुत खुशी की बात है। हम तो बहुत खुश हैं कि आ रहे हैं बाबा और हमारे Bihar में आ रहे हैं। तो Bihar में कोई आता है तो हमको खुशी हो, खुश होना चाहिए ना कि हमारा Bihar तरक्की कर रहा है।
धर्म को एक तरफ रख के अगर मैं पूछूं कि आपने भी देखा होगा कहीं ना कहीं कि कैसे पर्चा खोलते हैं और लोगों के भविष्यवाणी कर देते हैं या फिर जो भी कष्ट होता है उसको दूर कर देते हैं। उनके दरबार में हमने देखा है कि हिंदू भी आते हैं और मुस्लिम भी बहुत सारे लोग जो हैं वो अपने अर्जी लगाते हैं। आपने कभी देखा होगा ऐसा, उनकी Video को कभी देखा होगा, तो क्या लगता है कि सच्चाई है इसमें या फिर ढोंग है?
हाँ। नहीं, एक Video हम देखे हैं उनका कि Video में एक कैंसर पीड़ित हैं बूढ़े, और वो बहुत दिन से कैंसर पीड़ित थे, उनके यहाँ गए हैं और उसके बाद वो मांस मछली क्या लहसुन प्याज सब छोड़ दिए और उनका कैंसर नाइन्टी परसेंट ठीक हो गया, मतलब वो बता रहे थे एक न्यूज़ में। तो हो सकता है, अरे कभी-कभी ऐसा होता है कि आदमी बहुत बड़ा डॉक्टर को दिखाता है और आदमी को बीमारी नहीं पता चलता है, और वो बीमारी रहता है गैस, गैस का दवा खाता है, बीमारी ठीक हो जाता है। तो ऐसा भी होता है, हो सकता है बाबा कुछ जानते होंगे तो ऐसे उनको उनका अनुभव होगा। तो बहुत ऐसा बात है कि बहुत बड़ी बड़ी बात बहुत कम में भी हो जाता है।
चलिए, बहुत लोगों के अलग-अलग जो भी ओपिनियंस है हमने वो आ, जाना देखा, और बाकी आप क्या कहना चाहते हैं, आप कितने सहमत हैं इन लोगों की बातों से, हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले Video में एक नई कहानी और एक नई जानकारी के साथ। बहुत बहुत शुक्रिया।